सियार की चतुराई कित स्टोरी इन हिंदी किसी जंगल में एक शेर रहता था. एक बार वह पूरा दिन इधर उधर भटकता रहा, लेकिन भोजन के लिए कोई जानवर नहीं मिला. ठक हार कर वह एक गुफा के अंदर आकर बैठ गया और सोचने लगा कि रात में कोई न कोई ज चतुर था. उसने गुफा के अंदर जाते हुई शेर के पैरों के निशान देखे और अनुमान लगाया कि शेर अंदर तो गया है, परंतु अंदर से बाहर नहीं आया है. वो समझ गया कि उसकी गुफा में कोई शेर छिपा बैठा है. सियार ने तुरंत एक उपाय सोचा. वो गुफा के भीतर नहीं गया. उसने बाहर से ही आवाज लगाए, ओ मेरी गुफा, तुम चुप क्यूं हो? आज बोलती क्यूं नहीं हो? जब भी मैं बाहर से आता हूँ, तुम मुझे बुलाती हो. आज तुम बोलती क्यूं नहीं हो? गुफा में बैठे हुई शेर ने स ऐसा सोचकर शेर ने अंदर से आवाज लगाए और कहा, आजाओ मित्र, अंदर आजाओ. आवाज सुनते ही सियार समझ गया कि अंदर शेर बैठा है. वो तुरंत वहां से भाग गया. और इस तरह सियार ने अपनी चतुराई से अपनी जान बचाली.